Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, हिमाचल प्रदेश, बिहार, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश के MBBS, BDS के लिए State quota registration स्टार्ट हो चुके हैं। तो इन चार स्टेट का हम इस वीडियो में Schedule देखेंगे कि कौन-कौन सी डेट को इनके application form स्टार्ट होंगे और कौन सी डेट इनकी क्लोजिंग डेट रहेगी। तो सबसे पहले हम हिमाचल प्रदेश की बात कर लेते हैं। तो हिमाचल प्रदेश में यहाँ पर एक private कॉलेज है सोलन में, और ये private college open to all है, यानी कि इसमें अदर स्टेट कैंडिडेट भी admission ले सकते हैं। तो ये एक ओपन स्टेट है हिमाचल प्रदेश। तो इसका अगर हम Schedule देखें एक बार, तो इसके जो registration फॉर्म है वो ट्वेल्थ अक्टूबर 22 से स्टार्ट हो चुके हैं और इनकी जो लास्ट डेट है application form फिल करने की वो सिक्सटीन्थ अक्टूबर 22 रहेगी इसमें। इसके बाद में प्रोविजनल मेरिट लिस्ट सेवनटीन्थ अक्टूबर को आ जाएगी इसमें, और first round का seat अलॉटमेंट 26 अक्टूबर 22 को प्रोविजनल seat अलॉटमेंट हो जाएगा। और इसमें जो फाइनल seat अलोकेशन होगा वो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 22 को हो जाएगा। इसमें चॉइस फिलिंग 20 से 24 अक्टूबर 22 तक करनी है इसमें। तो इसके बाद में second राउंड का भी इसमें प्रोविजनल मेरिट लिस्ट डिक्लेयर होगा, वो 9 नवंबर 22 को हो जाएगा और मेरिट लिस्ट 11 नवंबर 22 को हो जाएगी इसमें, और इसका फाइनल result सेवनटीन्थ नवंबर 22 को आ जाएगा। और लास्ट डेट रहेगी ज्वाइनिंग के लिए वो 19 नवंबर से 21 नवंबर 22 रहेगी। तो ये फर्स्ट और Schedule second round दोनों का Schedule आ चुका है हिमाचल प्रदेश का। अब हम बात करते हैं बिहार का। तो बिहार का भी नोटिफिकेशन आ चुका है MBBS BDS के लिए। बिहार भी एक ओपन स्टेट है, यहाँ की private medical college में अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं। एक बार इसका Schedule देखें तो ऑनलाइन जो registration फॉर्म की डेट है, स्टार्टिंग डेट वो फोर्टीन अक्टूबर 22 है और क्लोजिंग डेट है वो 20 अक्टूबर 22 रात 10 बजे तक है इसमें। इसके बाद में एडिटिंग कर सकते हैं आप 21 अक्टूबर 22 तक, और इसमें रैंक लिस्ट मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगी 23 अक्टूबर 22 को, और इसमें चॉइस फिलिंग और Counseling प्रोग्राम आगे का जो 23 अक्टूबर 22 को इसमें प्रपोज्ड डेट है चॉइस फिलिंग की। तो ये बिहार स्टेट का Schedule है इसमें। इसके बाद बात करें तेलंगाना स्टेट के लिए, तो तेलंगाना स्टेट भी ओपन स्टेट है, लेकिन यहाँ के अभी कैटेगरी बी के फॉर्म ओपन नहीं हुए हैं। यहाँ की जो government seat है उन्हीं के लिए कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के फॉर्म ओपन हुए हैं, यानी कि जो तेलंगाना स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट है उनके लिए ही अभी ये registration स्टार्ट हुआ है। जो मैनेजमेंट कैटेगरी के अदर स्टेट के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए कैटेगरी बी के फॉर्म बाद में इसमें स्टार्ट होंगे। तो इसका भी हम एक बार Schedule देखें तो इसके registration 11 अक्टूबर 22 से स्टार्ट हो गए हैं और लास्ट डेट इसकी 18 अक्टूबर 22 रखी गई है। इसी प्रकार से आंध्र प्रदेश के registration भी स्टार्ट हो चुके हैं और आंध्र प्रदेश के registration भी government के लिए ही हुए हैं अभी, यानी कि जो आंध्र प्रदेश के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं उनके लिए ही हुए हैं, अभी मैनेजमेंट के लिए इनके फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं। तो आंध्र प्रदेश का भी एक बार Schedule देखें तो ये 13 अक्टूबर 22 से स्टार्ट हो चुके हैं और इनकी लास्ट डेट 20 अक्टूबर 22 रखी गई है इसमें। तो इस प्रकार से ये चार स्टेट का Schedule है और चारों ही ये ओपन स्टेट हैं। बाकी स्टेट्स का जैसे जैसे Schedule आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। कुछ एक स्टेट के क्लोज हो चुके हैं, वो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिए हैं। तो ये जानकारी थी application form के बारे में, state quota के बारे।